नमस्कार, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और ABHIPSA की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में क्या खास बात है, हम कौन सी बातें डिस्कस करेंगे, चलिए आइए देखते हैं। हम आज बात करने वाले हैं सदिश राशियों का, मतलब वेक्टर्स का जो है जो योगफल होता है उसके बारे में। तो यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें देखनी है हमें, ये देखते हैं। पहले देखिए कि सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी एक सदिश राशि की। ये सदिश राशि का नाम हम रख लेते हैं ए, और इसी तरीके से एक और सदिश राशि आ गई जिसका नाम हम लोगों ने रखा बी। अब हमें क्या देखना है कि इन सदिश राशियों का अपना एक परिमाण होता है, अपना एक मैग्नीट्यूड होता है। यहाँ देखिए ए की सदिश राशियां में एम से लेके एन तक की लंबाई है, ये इसका परिमाण होगा। और इसी तरीके से हमारी दूसरे सदिश बी में ओ से लेके पी तक की जो है जो लंबाई है, ये ही इसका परिमाण होने वाला है। अब इन्हें जोड़ने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो देखिए यहाँ हम जो है देख रहे हैं कि सबसे पहली काम, पहली ज़रूरत है हमारे निर्देश तंत्र की। ये आ गया हमारा निर्देश तंत्र। अब हम क्या करने वाले हैं, ये जो ओपी आपको नज़र आ रहा है ना, इसको हम ला के रख देंगे हमारे एक्स अक्ष के साथ में, और इसी तरीके से हम ये जो हमारा ए vector है उसे भी ऐसी जगह रखेंगे ताकि दोनों का जो स्टार्टिंग बिंदु है, मतलब दोनों का जो आरंभिक बिंदु है वो एक जैसा हो जाए। तो चलिए हम लोगों ने यहाँ पर जो है पहले सदिश बी को लेके आया और अब हम लेके आ जाते हैं सदिश ए को। लेकिन जब भी हम सदिशों को जोड़ते हैं तो हमारी आवश्यकता क्या होती है कि एक की पूंछ दूसरे के सिर से जुड़ी हुई हो। इसलिए अब हम क्या करेंगे, हमारा जो सदिश ए है उसे लेकर आएंगे। तो चलिए यहाँ देखिए सदिश ए जो है, पहले बी हम लोगों ने ऊपर लेके गए, हम लोगों ने बी को उठाया, कॉपी किया, ऊपर ले गए, और इसी तरीके से हम ए को भी कॉपी करके यहाँ ले आएंगे। अब हमारे पास में जो आकृति नज़र आ रही है इसे कहते हैं समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज की कुछ विशेषताएं हैं और ये जो पूरी प्रक्रिया है इसे parallelogram law of vector addition या फिर समांतर चतुर्भुज सदिशों के योग का नियम ही कहते हैं। चलिए तो आगे हम क्या देखेंगे कि जब हम हमारे बिंदु M को बिंदु P से ले जाकर जोड़ेंगे तब इसकी जो लंबाई होगी वो ही हमारे परिमाण की, मतलब परिणामी सदिश क्या की लंबाई या फिर उसका परिमाण होगा। तो इसको करने के लिए क्या करेंगे, ये देखिए आपको नज़र आ रहा होगा हमारा, हमारी जो रेखा है जिसे जोड़ने वाला बिंदु सी, मतलब ये हमारा रिजल्टेंट हो गया सी vector जो ए धन बी के बराबर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि यहाँ हम और क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात है कि हम लोगों ने ए को उठाकर यहाँ लाकर रख दिया। अब हम देखेंगे कि ये जो हमारा ए सदिश है ये जो है एक कोण बना रहा है, ठीक है, और यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा ये कोण थीटा जो कि सदिश ए बना रहा है एक्स अक्ष से, इसी से जुड़ा हुआ जो है हमको यहाँ पर ए साइन थीटा और नीचे ए कॉस थीटा नजर आ रहा है। अब अगली बात क्या है, तो अगली बात यह है कि अगर हम ये ए साइन थीटा और ए कॉस थीटा के अवयवों को ले जाकर वहाँ जोड़ दें तो क्या होगा, हम लोग देखिए इस इस चीज़ को जोड़ दिए। अब यहाँ जो है जो काम का चीज़ नहीं है सबसे पहले वो हटा देते हैं, ठीक है। तो अब हमको दिख रहा है ये जो समकोण त्रिभुज है इसमें जो है हमारा हमारे पास में है कर्ण जिसका नाम है सी, उसके साथ में हमको नज़र आ रहा है यहाँ पर आधार और यहाँ पर लंब। अब देखिए यहाँ पर जो आधार और लंब है तो ये लेके आते हैं हम बी को, ये आ गया हमारा बी, और इसके साथ साथ जो ए का अवयव था क्या था, ए कॉस थीटा, वो भी नीचे आ जाएगा और ये दोनों मिलकर बनाएंगे आधार, ठीक है। इसी प्रकार ए साइन थीटा जो है ये बन जाएगा हमारा लंब, ठीक है। अब आगे देखिए तो आगे आपको नज़र आ रहा है कि ये हम लोगों ने आधार उठा के रखा, ये हम लोगों ने लंब उठा के रखा और हमारा जो समान जो समकोण त्रिभुज है वो तैयार हो गया। अब आगे की कौन-कौन सी चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है, तो देखिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सबसे पहले आधार का जो है मान क्या होगा, बी धन ए कॉस थीटा। इसी तरीके से हमारे लंब का मान है ए साइन थीटा और कर्ण है हमारा सी। अब आपको क्या कोई समकोण त्रिभुज से जुड़ी हुई कोई कोई प्रक्रिया मालूम है, तो पाइथागोरस का जो प्रमेय है ये हम लोगों ने लगाया, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग, सी का वर्ग, इसमें आधार का मान बी धन ए कॉस थीटा उसका वर्ग और ए साइन थीटा। इस प्रकार से हमें जो सी की लंबाई है वो पता चलेगी। चलिए अब इसके बाद में हमारे पास में एक और आवश्यकता है और वो क्या है, ये जो हम लोग कोण देख रहे हैं ना अल्फा, इसकी मतलब हम बात करने वाले हैं दिशा की। अब दिशा निकालने का तरीका क्या है, ये दिशा हम लेके गए ऊपर और उसके बाद में समकोण त्रिभुज में tan अल्फा का मान क्या होगा, लंब बटे आधार, जिसका मान हो गया ए साइन थीटा बटा बी धन ए कॉस थीटा। इस तरीके से हम लोगों ने एक समांतर चतुर्भुज प्रक्रिया के तहत दो अलग-अलग सदिशों को जोड़ने की एक प्रक्रिया देखी। इसी प्रकार से आपको आगे भी बहुत सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। तो खुशी की बात यह है कि हमारा ये एप्लीकेशन ABHIPSA अब एंड्रॉयड के प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है। अगर आप ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं अपने मोबाइल पर और जब हम आ, हमारा कोई कोर्स आप खरीदेंगे तो उस समय अगर आप लोगों ने ये A B T hundred Abhinav Toshanshu hundred अगर आपने ये कूपन कोड डाला तो आप चाहे कोई सा भी कोर्स खरीदें, चाहे नाइन्थ टेंथ या किसी भी सब्जेक्ट का कोर्स खरीदें, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप हमारे बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो नीचे आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा होगा, आप वहां कांटेक्ट करें। हमारी वेबसाइट है W W W dot Abhipsa dot.
इन, आप वहाँ आइए, वो भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर आके आप अपने सारे डाउट्स, हमारे बारे में और कुछ जानने की जो इच्छा होगी वो पूरा कर सकेंगे। और फाइनली जब आप हमारा कोर्स परचेस करेंगे तो उसके बाद में शुरुआत होगी आपके एक नए सफ़र की, जहां मैं, आप और इसी तरीके के बहुत सारे इंटरैक्टिव सेशन मिलने वाले हैं आपको हमारे एप्लीकेशन में। सो आज ही डाउनलोड करें। और यहाँ अभी फ़िलहाल आपको कुछ ट्रायल वीडियोस और कुछ ट्रायल डॉक्यूमेंट्स भी देखने को मिलेंगे, जिससे आप सेटिस्फैक्शन पा सकेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।